नमस्कार। मिस्टर Warren Buffett का जन्म 1930 में यूएस के ओमाहा शहर में हुआ। उनके पिताजी एक स्टॉक ब्रोकिंग फर्म में सेल्समैन का काम करते थे, पर 1929 के ग्रेट डिप्रेशन की वजह से उनकी नौकरी चली गई थी। बाद में अपनी कुछ सेविंग से उन्होंने अपना स्टॉक ब्रोकिंग फर्म शुरू किया। जब बाकी बच्चे खेलकूद का आनंद ले रहे थे, वही वॉरेन को बचपन में नंबर्स के साथ खेलना, बुक्स पढ़ना और छोटे मोटे बिजनेसेस करना पसंद था और उसमें ही उन्हें आनंद मिलता था, जैसे कि मानो वो उन्हीं चीज़ों के लिए बने थे। जब मिस्टर Warren Buffett सात आठ साल के थे, तब उन्होंने एक बुक पढ़ा था जिसका नाम था one thousand ways to make thousand dollars, यानी एक हज़ार डॉलर कमाने के एक हज़ार तरीके। और उस बुक में एक हज़ार डॉलर कमाने का एक तरीका था पिनबॉल मशीन के बिजनेस का। तो उन्होंने देखा कि एक पिनबॉल मशीन खरीदने के लिए कितने रुपए लगते हैं और उस मशीन से प्रॉफिट कमाकर और ज़्यादा मशीन्स खरीदने के लिए उन्हें कितना वक्त लगेगा। तो वॉरेन को ये बिजनेस अच्छा लगा और उन्होंने अपने एक दोस्त के साथ मिलकर एक पिनबॉल मशीन खरीद ली और उसे एक नाई की दुकान में रख दिया ताकि जो लोग वेटिंग में होंगे वो टाइम पास के लिए उसे खेल सके। जैसे जैसे उन्हें इस बिजनेस में प्रॉफिट मिलता गया तो उन्होंने वो प्रॉफिट रीइन्वेस्ट करके और ज़्यादा पिनबॉल मशीन्स खरीद ली और उन मशीन्स को अलग अलग नाई की दुकानों में रख दिया। इस तरह अपने इस बिजनेस को बहुत ही अच्छी तरीके से चलाकर वॉरेन ने इस पिनबॉल मशीन के बिजनेस को बारह सौ डॉलर में बेचकर बचपन में ही अपने बिजनेस स्किल्स का नमूना दिया। तो सात आठ साल की इतनी छोटी सी उम्र में ही उन्होंने बिजनेसेस करना शुरू किया। उसके बाद उन्होंने और भी कई सारे छोटे मोटे बिजनेसेस और काम किए, जैसे कि न्यूज़पेपर बांटना, डोर टू डोर जाकर Coca Cola, chewing gum, magazines बेचना एटसेट्रा। हालांकि उनके फैमिली की फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी थी, पर वॉरेन को छोटे मोटे बिजनेसेस करने में मज़ा आता था। चौदह साल की उम्र में ही उन्होंने अपने सेविंग से चालीस एकड़ ज़मीन खरीदी थी और कॉलेज खत्म होते होते उनके पास नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड डॉलर्स की सेविंग जमा हो चुकी थी। मिस्टर Warren Buffett के पिताजी वॉरेन को बचपन में फायरबॉल कहते थे, क्योंकि छोटी सी उम्र में ही वॉरेन बहुत सारे छोटे मोटे बिजनेसेस करता था। उनके पिताजी को उन पर बहुत कॉन्फिडेंस था। उन्हें अपने पिताजी से बहुत अच्छा गाइडेंस मिला है, इसलिए अपने सक्सेस का बहुत सारा क्रेडिट वे अपने पिताजी को देते हैं। उन्होंने पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में अप्लाई किया था, जो कि बहुत फेमस यूनिवर्सिटी है, पर उन्हें वहाँ रिजेक्ट कर दिया गया। जिसके बाद वे कुछ दूसरे कॉलेजेस और टीचर्स की इन्फॉर्मेशन चेक कर रहे थे। तब उन्हें पता चला कि मिस्टर benjamin graham और मिस्टर डेविड डॉड ये दोनों प्रोफेसर कोलंबिया यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं। मिस्टर Warren Buffett ने इन दोनों का बुक सिक्योरिटी एनालिसिस पहले ही पढ़ चुका था और उस बुक से मिस्टर Warren Buffett बहुत प्रभावित हुए थे। मिस्टर benjamin graham और डेविड डॉड से इन्वेस्टिंग के बारे में सीखने के लिए उन्होंने कोलंबिया यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने का फैसला किया। यह फैसला आगे चलकर उनके लिए एक लाइफ चेंजिंग डिसीजन साबित हुआ। प्रोफेसर benjamin graham ने वैल्यू इन्वेस्टिंग की फिलॉसफी बनाई थी। बाद में उन्हें फादर ऑफ वैल्यू इन्वेस्टिंग के नाम से भी पहचाना जाने लगा।
प्रोफेसर benjamin graham से वैल्यू इन्वेस्टिंग की फिलोसॉफी सीखने के बाद Warren Buffett ने benjamin graham के पार्टनरशिप फर्म ग्राहम न्यूमैन के लिए फ्री में काम करने की इच्छा व्यक्त की, पर benjamin graham ने उसे रिजेक्ट कर दिया। और दो साल बाद benjamin graham ने Warren Buffett को उनके पार्टनरशिप फर्म में जॉब ऑफर की। अगले दो सालों तक Warren Buffett ने वहां पर सिक्योरिटी एनालिस्ट का काम किया और प्रोफेसर benjamin graham के साथ काम करके अपनी इन्वेस्टिंग स्किल्स को इम्प्रूव किया। फिर जब 1956 में benjamin graham रिटायर हो गए तो उन्होंने अपना पार्टनरशिप फर्म बंद कर दिया और फिर Warren Buffett वापस अपने होम टाउन ओमाहा चले आए और वहां पर उन्होंने कुछ पार्टनरशिप फर्म शुरू किए। पार्टनरशिप फर्म्स को अब हेज फंड कहते हैं। प्रोफेसर benjamin graham की वैल्यू इन्वेस्टिंग की फिलोसॉफी को फॉलो करके उन्होंने बहुत प्रॉफिट कमाया और जल्दी मिलीनियर बन गए। वैल्यू इन्वेस्टिंग मतलब अंडर वैल्यूड स्टॉक्स को खरीदना, यानी शेयर्स को उनकी इंट्रिंसिक वैल्यू से कम प्राइस पर खरीदना। इंट्रिंसिक वैल्यू मतलब स्टॉक की रियल वैल्यू, जिसे कंपनी के एसेट्स, अर्निंग्स, डिविडेंड और अर्निंग पावर जस्टिफाई करते हैं। Professor Benjamin Graham financial statements का एनालिसिस करके स्टॉक्स की इंट्रिंसिक वैल्यू निकालते थे। कई बार स्टॉक प्राइस उसके इंट्रिंसिक वैल्यू से नीचे चली जाती है, तो वैल्यू इन्वेस्टिंग में उन स्टॉक्स को खरीदा जाता है जिनकी स्टॉक प्राइस उनकी इंट्रिंसिक वैल्यू से कम होती है। मिस्टर Warren Buffett ने berkshire hathaway के शेयर्स पहली बार 1962 में खरीदे थे। तब berkshire hathaway एक बड़ा टेक्सटाइल यानी कपड़ों का बिजनेस था और berkshire hathaway का बिजनेस बहुत खराब परफॉर्म कर रहा था। कंपनी धीरे धीरे एक के बाद एक टेक्सटाइल मिल्स बेच रही थी और उन पैसों से berkshire hathaway के शेयर्स रिपर्चेस कर रही थी, यानी शेयर होल्डर से वापस खरीद रही थी। तो मिस्टर Warren Buffett ने यह सोचकर berkshire hathaway के शेयर्स खरीदे थे कि berkshire hathaway का मैनेजमेंट कंपनी बंद करने की प्लानिंग कर रहे हैं और जब कंपनी अपनी बाकी बची हुई टेक्सटाइल मिल्स बेचेगी तो उन पैसों से कंपनी ज़रूर शेयर्स बाय बैक करेगी और तब मुझे berkshire hathaway के शेयर्स के लिए अच्छी प्राइस मिलेगी। उन्होंने 1964 तक अच्छी खासी क्वांटिटी में berkshire hathaway के शेयर्स खरीद लिए थे। और जब berkshire hathaway ने अपनी और मिल्स बेच दी और उन पैसों से जब berkshire hathaway के शेयर्स रिपर्चेस करने लगी, तब उन्होंने मिस्टर बफेट से पूछा कि वो किस प्राइस पर अपने शेयर्स बेचना चाहते हैं। तो उस पर मिस्टर बफेट ने कहा साढ़े ग्यारह डॉलर। तो berkshire hathaway के मैनेजमेंट ने कहा कि ठीक है, हम साढ़े ग्यारह डॉलर की प्राइस पर आपसे शेयर्स खरीद लेंगे। पर जब मिस्टर Warren Buffett को शेयर्स खरीदने के लिए berkshire hathaway से ऑफर लेटर मिला तो उसमें साढ़े ग्यारह नहीं बल्कि 11.375 डॉलर प्राइस थी, जबकि डील साढ़े ग्यारह डॉलर की हुई थी। उन्हें berkshire hathaway के मैनेजमेंट का ये झूठा बिहेवियर बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। उन्होंने वो ऑफर तुरंत रिजेक्ट कर दी और berkshire hathaway के और ज़्यादा शेयर्स खरीदने लगे। जब तक कंपनी का कंट्रोल उनके हाथ में नहीं आता तब तक वे शेयर्स खरीदते रहे और कंपनी का कंट्रोल मिलते ही उन्होंने berkshire hathaway के उस चीटर मैनेजमेंट को कंपनी से हकाल दिया। वे हमेशा कहते हैं कि इन्वेस्टिंग करते वक्त इमोशंस को दूर रखना चाहिए, पर यहाँ पर उन्होंने अपनी इन्वेस्टमेंट डिसीजन इमोशनली ली थी और वे उसे अपनी गलती मानते हैं। इस गलती को बाद में उन्होंने एक सक्सेसफुल बिजनेस में कन्वर्ट कर दिया।
1969 में उन्होंने अपना पार्टनरशिप्स का बिजनेस बंद कर दिया और berkshire hathaway के चेयरमैन बन गए। उन्हें कंपनी के टेक्सटाइल बिजनेस में कुछ खास ग्रोथ नहीं दिख रही थी, इसलिए उन्होंने berkshire hathaway को एक होल्डिंग कंपनी बना दिया। होल्डिंग कंपनी मतलब वो कंपनी जो दूसरी कंपनीज के शेयर्स खरीदती है, यानी दूसरी कंपनीज में इन्वेस्ट करती है। और फिर वे berkshire hathaway के जरिए अलग अलग कंपनीज में इन्वेस्ट करने लगे, जैसे कि Washington Post, Coca Cola, Geico etcetera. बाद में उन्होंने कुछ इंश्योरेंस बिजनेसेस को खरीदकर इंश्योरेंस बिजनेस में एंट्री की और कंपनी का टेक्सटाइल बिजनेस बंद कर दिया। मिस्टर Warren Buffett ने सिर्फ 11 साल की उम्र में पहली बार stock market में इन्वेस्ट किया था। वे कहते हैं कि मैंने 11 साल की उम्र में पहली बार stock market में इन्वेस्ट किया था और तब तक मैं अपना टाइम वेस्ट कर रहा था। उनके पिताजी के स्टॉक ब्रोकिंग के ऑफिस में बहुत सारी इन्वेस्टिंग से जुड़ी किताबें थी, तो वॉरेन ने वो सारी किताबें पढ़ ली थी, जिससे उन्हें इन्वेस्टिंग की जानकारी मिली और इन्वेस्टिंग में उनकी रुचि बढ़ने लगी। उन्होंने अपनी सबसे पहली इन्वेस्टमेंट सिटी सर्विस नाम की कंपनी में की थी। उन्होंने अपने लिए और अपनी सिस्टर के लिए सिटी सर्विस के शेयर्स 38 डॉलर के प्राइस पर खरीदे थे। वॉरेन ने खरीदने के बाद सिटी सर्विस का स्टॉक 30 डॉलर के भी नीचे चला गया और कुछ टाइम बाद फिर 40 डॉलर पर आ गया। तो वॉरेन ने 40 डॉलर की प्राइस पर सिटी सर्विस के शेयर्स बेच दिए। बाद में वो स्टॉक 200 डॉलर तक चला गया। तो उस पर मिस्टर बफेट कहते हैं कि उनकी पहली इन्वेस्टिंग से उन्हें इन्वेस्टिंग में पेशेंस यानी सब्र कितना इंपॉर्टेंट है इसकी सीख मिली। इसलिए मिस्टर बफेट बहुत लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं। उन्होंने वॉशिंगटन पोस्ट के शेयर्स 1973 से खरीदना शुरू किया था, जिन पर उन्हें 9000% से ज़्यादा रिटर्न मिला है और ऐसी बहुत सारी कंपनीज में उन्हें thousands and thousands percent return मिले हैं। वे किसी कंपनी के शेयर्स खरीदने को उस बिजनेस को खरीदने जैसा देखते हैं, इसलिए वे उन्हीं बिजनेसेस में इन्वेस्ट करते हैं जो उन्हें समझते हैं, क्योंकि उन्हें वो बिजनेस पूरी तरह से समझेगा तभी वे उस बिजनेस का इनडेप्थ एनालिसिस कर पाएंगे। 1988 से उन्होंने कोका कोला में इन्वेस्ट करना शुरू किया और कोका कोला के लगभग 7% स्टेक्स खरीद लिए थे। अभी भी उन्होंने कोका कोला के शेयर्स होल्ड करके रखे हैं। वे खुद कोक के बहुत बड़े फैन हैं और डेली 5 से 6 कैंस कोक पीते हैं और मजाक में कहते हैं कि मेरी बॉडी में 25% कोक है। इन्वेस्टमेंट से मिले प्रॉफिट्स और डिविडेंड्स को वे और बिजनेसेस में इन्वेस्ट करते हैं। उनकी सक्सेसफुल इन्वेस्टमेंट्स जैसे कि कोका कोला, वॉशिंगटन पोस्ट और रिंगलेस च्युइंगम, इन बिजनेसेस को वे बचपन से जानते थे। वे बचपन में वॉशिंगटन पोस्ट न्यूज़पेपर बांटते थे और कोका कोला और रिगलेस च्युइंगम बेचते थे, जिसकी वजह से उन्हें उन प्रोडक्ट्स की क्वालिटी, उनका बिजनेस, उनके कस्टमर्स की लॉयल्टी, इन सब के बारे में बहुत जानकारी थी, जो आगे उन्हें इन्वेस्टिंग करते वक्त काम आई। प्रोफेसर benjamin graham ने अपने बुक intelligent investor में कहा है कि investing is most intelligent when it is most business like. तो मिस्टर बफेट कहते हैं कि ये 9 शब्द इन्वेस्टिंग पर लिखे गए सबसे इंपॉर्टेंट शब्द हैं। मिस्टर Warren Buffett ने प्रोफेसर benjamin graham और फिलिप फिशर इन दोनों के फिलोसॉफीज को फॉलो किया है। वे कहते हैं कि मैं 15% फिलिप फिशर हूँ और 85% benjamin graham हूँ।
प्रोफेसर benjamin graham की फिलोसॉफी कहती है कि जब स्टॉक अंडर वैल्यूड होता है, यानी कम वैल्यूएशन पर अवेलेबल होता है, तब उसे खरीदो। और मिस्टर फिलिप फिशर की फिलोसॉफी कहती है कि क्वालिटी बिजनेसेस में इन्वेस्ट करो। तो मिस्टर बफेट ने इन दोनों की फिलोसॉफीज को ऐड किया और अपनी खुद की फिलोसॉफी बना दी। दैट इज़ क्वालिटी बिजनेसेस जब अंडर वैल्यूड होते हैं तब उन्हें खरीदो। उन्होंने अपनी ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट्स रिसेशन पीरियड में और जब कंपनी कोई वन टाइम प्रॉब्लम फेस कर रही होती है तब की है, क्योंकि तब उन्हें स्टॉक्स लो वैल्यूएशन पर खरीदने मिलते हैं। उनकी कंपनी berkshire hathaway आज 60 से भी ज़्यादा कंपनीज ओन करती है। इन्वेस्टिंग में वे हमेशा इन दो रूल्स को फॉलो करते हैं। पहला रूल है नेवर लूज मनी और दूसरा रूल है नेवर फॉरगेट रूल नंबर 1। वे अपने business partner mister Charlie Munger को भी अपने सक्सेस का क्रेडिट देते हैं और उनकी तारीफ करते वे कभी नहीं थकते। दिन में 5 से 6 घंटे से ज़्यादा वक्त वे पढ़ने में बिताते हैं। वे अब 87 साल के हैं और आज भी बिजनेस और इन्वेस्टिंग करते वक्त लॉन्ग टर्म के बारे में सोचते हैं। वे बचपन में ही अपनी बहन से कहते थे कि मैं दुनिया का सबसे अमीर इंसान बनने वाला हूँ और 2008-2009 में वे कुछ महीनों के लिए दुनिया के सबसे अमीर इंसान बन गए थे और कई सालों से दुनिया के रिचेस्ट पर्सन की लिस्ट में वे लगातार दूसरे या तीसरे पायदान पर बने रहे हैं। इतने अमीर होने के बावजूद भी वे उसी घर में रहते हैं जो उन्होंने 1958 में खरीदा था। वे अपनी कार भी खुद ही चलाते हैं। साल 2000 से वे 46 बिलियन डॉलर दान कर चुके हैं और वे दुनिया के सबसे चैरिटेबल व्यक्ति हैं। कुछ लोग सोचते हैं कि उनके पास इतना सारा पैसा है तो उन्हें इस उम्र में काम करने की क्या ज़रूरत है। तो दोस्तों, वे बिजनेस अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए नहीं करते। बिजनेस और इन्वेस्टिंग उनका जुनून है और उसे वे डीपली एंजॉय करते हैं और उसे जीते हैं। उन्होंने अपना 90% से ज़्यादा पैसा 50 साल की उम्र के बाद कमाया है। उनके लिए एज तो बस एक नंबर है। 87 साल की उम्र में भी वे berkshire hathaway के बिजनेस को उसी बाखूबी से चला रहे हैं। अगर आपको मिस्टर Warren Buffett की इस इंस्पिरेशनल स्टोरी से कुछ वैल्यूएबल सीखने मिला है तो ज़रूर इस वीडियो को व्हाट्सएप पर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी उनसे इंस्पायर हो सके। अगर Finnovations डॉट कॉम इस चैनल पर आप नए हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके Finnovations डॉट कॉम के फैमिली में शामिल हो जाइए। हम ऐसे ही बहुत सारे वीडियोस चैनल पर अपलोड करते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड या stock market से रिलेटेड कुछ सवाल पूछने हैं तो आप हमें eight zero double five eight three five eight three five या nine zero four nine six four one four nine one इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हो। हमसे लगातार जुड़ने के लिए आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर फॉलो कर सकते हो और हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो। Thanks for watching.